अब बिहार के किसानों को फसल से जुड़ी किसी भी दिक्कत के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। बिहार सरकार का कृषि विभाग बहुत जल्द प्रखंड स्तर पर कृषि क्लिनिक योजना शुरू करने जा रहा है। इस बारे में विस्तार से बता रहे हैं सूबे के कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत।
कृषि क्लिनिक हम लोग बनाएंगे और जो हमारे बच्चे जो एग्रीकल्चर करके आते हैं, तो आप सब लोग देखते होंगे कि देश में धर्म की बात तो बहुत होती है, रोज़गार की बात, नौकरियां की बात बहुत कम होती है। और जो पढ़े लिखे बच्चे होते हैं वो बेचारे बेरोज़गारी का मार झेलते हैं और किसान भी काफ़ी परेशान होते हैं कि हमारे खेतों में इस तरह की बीमारियां आ रही है, क्यों आ रही है ये सबको पता है कि पूरे देश और दुनिया जलवायु परिवर्तन से परेशान है। तो हम लोगों ने निर्णय लिया कि बिहार के सभी प्रखंडों में हम जो हैं, जो एग्रीकल्चर से पास आउट बच्चे हैं उनके सहयोग के लिए और इससे किसानों को कैसे फ़ायदा हो, दोनों चीज़ को हम लोगों ने विचार किया और एक योजना हम लोग लाए हैं कृषि क्लिनिक नाम से। अब जो है अगर कोई किसान खेती करता है, चाहे वह सब्जी हो, फल हो, धान हो, गेहूं हो, मिलेट्स हो, जिस चीज़ का भी, और अगर तत्काल उनके खेत में कोई बीमारियां आ जाती है तो वो ढूंढते फिरता है। और आप देखे होंगे कि जब खेत बीमार हो जाता है तो किसान किसी दवाई के दुकान में जाता है और वो कहता है कि हमारे आलू के खेत में बीमारी लग गया, क्या करना चाहिए। तो चूंकि दवा दुकानदार जो हैं वो अपनी दवा को बेचने के लिए अनाप शनाप दवाइयाँ जो हैं किसानों को दे देते हैं और जाकर के वो किसान बेचारा छिड़काव कर लेता है। उससे किसान को तो नुकसान होता ही है, उत्पादन का जो चीज़ जो इंसान खाते हैं उनको भी कई प्रकार के गंभीर बीमारियों की समस्या जो है झेलना पड़ता है। तो अब जो है हमारे बच्चे जो होंगे, जो प्रखंड लेवल पे कृषि क्लिनिक खोलेंगे, हमारा विभाग जो है पाँच लाख रुपया लमसम लागत आती है कृषि क्लिनिक को खोलने में, और हमारा विभाग जो है दो लाख रुपया उसको सपोर्ट करेगा। और यही नहीं है, कृषि विभाग का जितनी भी चीज़ है जुड़े हुए, चाहे वो यांत्रिकरण हो और भी बहुत सारे जो योजनाएं हैं जो किसान को ज़रूरत पड़ती है, वो सब चीज़ का जो है कृषि क्लिनिक से वो जानकारी प्राप्त कर सकता है। और सबसे बड़ी बात है कि एट ए टाइम किसान जाएगा कृषि क्लिनिक में और वहाँ से जो इंजीनियर पास किया है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, ये बच्चे जाएंगे उनके खेत पे और उनका भी अपना एक फीस रहेगा कि हम अगर किसान के खेत पे जा रहे हैं देखने के लिए तो भाई सौ रुपया का हम फीस है हमारा, आप सीधा उसके खेत पे जाएगा और जा कर के उनके खेते की बीमारी को पहचान करेगा। और हमारी कोशिश रहेगी कि जितनी प्रकार का जो है दवाइयाँ हैं किसानों के लिए, वो भी हम उसको व्यवस्था करेंगे कृषि क्लिनिक को कि एक्चुअल किस बीमारी में किस चीज़ की दवा का छिड़काव होना चाहिए वो बताएगा। साथ-साथ हम लोगों ने छिड़काव के लिए भी अलग से एजेंसी रखे हैं। जैसे किसान को हम लोग बताते हैं कि एक एकड़ में आधा लीटर आपको छींटना है, संजोगवश वह किसान जो है एक आधा लीटर के बदले दो लीटर छिड़क देते हैं। तो जो एक्सपर्ट होगा हमारा आदमी, उसका भी किसान सहयोग ले सकता है कि हमारे खेतों में ये बीमारी आ गई है तो इसको किस आधार पे हमको कितना छिड़कना है, वो एजेंसी जा कर के उसका छिड़काव भी कर दे। तो हमारा ये सारा सपोर्ट है किसानों के लिए। और सबसे बड़ी बात है कि देश में शायद पहला राज्य है हम बिहार, जहाँ पे किसानों के लिए किस, कृषि क्लिनिक का व्यवस्था हम लोगों ने किया है। ये कम बड़ी बात नहीं है कृषि विभाग के लिए। और ये जो हमारे अधिकारी हैं, हमारे विभाग के सचिव महोदय हैं, डायरेक्टर हैं, ये सब लोगों ने मिल करके और पहले पूरी समीक्षा किया कि किसानों का उत्पादन का 30% जो है बीमारियों से उनको जो है घाटा हो जाता है, मतलब नुकसान हो जाता है बिहार का। तो ये 30% जो किसानों को नुकसान हो रहा है उत्पादन में, ये कृषि क्लिनिक एक रामबाण के रूप में काम करेगा। और हमारी प्राथमिकता है विभाग की कि यह जो 30% लमसम जो किसानों का नुकसान होता है बीमारी से, उसकी भरपाई कृषि क्लिनिक के माध्यम से जरूर हो जाएगा। आने वाला समय में देश में सबसे अव्वल होगा।
पटना से ankitsingh की रिपोर्ट। खेती किसानी और पशुपालन से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें kisan tak.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।